लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं हो। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अजय कुमार और आप सबों का इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों आज आपसे Jharkhand बोर्ड के मैट्रिक और इंटरमीडिएट सहित क्लास एट, नाइन, इलेवन और क्लास वन से लेकर के सेवन तक के छात्रों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। साथ ही साथ क्लास नाइन और इलेवन के जो छात्र बोर्ड एग्जाम 2022 में फेल हुए थे उसके लिए भी एक महत्वपूर्ण सूचना है। और मैं आज इस वीडियो के माध्यम से इन दोनों चीजों को बहुत ही अच्छे ढंग से आप सभी छात्रों तक पहुंचाने का कोशिश करूंगा, इसीलिए आप सभी छात्र हमारे साथ इस वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहिएगा। तो दोस्तों चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आज आप सभी Jharkhand बोर्ड के क्लास वन से लेकर के ट्वेल्थ तक के छात्रों के लिए जो महत्वपूर्ण खुशखबरी है उसे देखें। तो आप लोग यहाँ पर स्क्रीन में देख रहे हैं जिसमें दिया हुआ है कि सरकारी विद्यालयों के बच्चों के लिए तैयार होगा ई कंटेंट। जी हाँ दोस्तों, आप सभी Jharkhand बोर्ड के जितने भी छात्र हैं जो पढ़ाई कर रहे हैं या फिर बोर्ड एग्जाम 2023 का तैयारी कर रहे हैं, तो आप सभी छात्रों के लिए ई कंटेंट तैयार होगा और इसकी तैयारी शुरू हो गई है। और इसके बारे में आगे इसमें लिखा हुआ है कि नौवीं से बारहवीं तक का कंटेंट एनसीईआरटी से रहेगा। आप सभी Jharkhand बोर्ड के क्लास नाइन से लेकर के ट्वेल्थ तक के छात्र हैं तो आपका जो कंटेंट होगा वो एनसीईआरटी से होगा। एनसीईआरटी का मतलब है National Council of Education Research and Training, यानी कि आपका जो है पूरे देश लेवल का जो सिलेबस है एनसीईआरटी का, उसी के आधार पर आप सभी छात्रों का ई कंटेंट तैयार होगा, जिसको पढ़ करके आप लोग अपने बोर्ड एग्जाम में बहुत अच्छे अंक हासिल कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद आगे हम लोग बढ़ें तो इसमें लिखा हुआ है प्रमुख संवाददाता रांची, यानी कि यह जो अपडेट है रांची से प्रभात खबर समाचार पत्र में प्रकाशित हुआ है, जिसमें लिखा हुआ है कि राज्य के सरकारी स्कूल के बच्चों की पढ़ाई के लिए ई कंटेंट तैयार किया जाएगा और इसकी प्रक्रिया शुरू की गई है। आप सभी छात्रों का जो ई कंटेंट है जिसे घर बैठे आप लोग पढ़ पाएंगे, तो उसकी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। और आगे लिखा हुआ है कि कक्षा बारहवीं तक के कक्षावार विषयवार सभी चैप्टर का कंटेंट तैयार होगा। आप सभी छात्र जितने भी हैं तो आपका जो हिंदी, इंग्लिश, मैथ, साइंस या फिर इंटरमीडिएट में साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स के छात्र हैं, तो आप सभी छात्रों के हर सब्जेक्ट का विषयवार चैप्टर वाइज कंटेंट तैयार होगा। आगे इसमें लिखा हुआ है कि राज्य में कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थियों के लिए पूरी तरह एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम लागू लागू होगा। आप सभी छात्रों का जो सिलेबस है वो पूरी तरह से एनसीईआरटी का लागू किया जाएगा Jharkhand बोर्ड में भी। आगे इसमें लिखा हुआ है कि ऐसे में कक्षा नौवीं से बारहवीं के लिए एनसीईआरटी द्वारा तैयार कंटेंट का उपयोग किया जाएगा। आप सभी छात्र जो हैं, जो एनसीईआरटी का कंटेंट है उसी का प्रयोग करके आप लोग पढ़ेंगे और अपने बोर्ड एग्जाम की तैयारी करेंगे। दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि इसके लिए राज्य के अधिकारी जल्द ही दिल्ली जाएंगे। Jharkhand के जितने भी पदाधिकारी हैं वे सभी दिल्ली जाएंगे और दिल्ली जाकर के आप सभी छात्रों के कंटेंट को कैसे तैयार किया जाए, आपका सिलेबस कैसे तैयार किया जाए इत्यादि इत्यादि सीखेंगे और उसे Jharkhand में भी लागू करेंगे। दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि कक्षा 9वीं से 12वीं तक के विद्यार्थियों के लिए एनसीईआरटी द्वारा तैयार ई कंटेंट अपलोड किया जाएगा। आपका जो है एनसीईआरटी द्वारा जो तैयार किया गया कंटेंट उसे अपलोड किया जाएगा। कहाँ अपलोड किया जाएगा, इसमें दिया गया है जबकि अन्य कक्षाओं के लिए जेसीईआरटी के स्तर से कंटेंट तैयार होगा। यानी कि जितने भी क्लास 9 तक के छात्र हैं तो आपका जो कंटेंट होगा एनसीईआरटी को का होगा और उससे नीचे के जो होंगे उनका जेसीईआरटी का होगा। जेसीईआरटी का मतलब होता है Jharkhand council for education research and training. तो इस तरह से हम लोग देख रहे हैं कि क्लास 9 के छात्रों का जो सिलेबस होगा या कंटेंट होगा वो एनसीईआरटी का होगा और उससे नीचे का जो होगा वो जेसीईआरटी को का होगा। दोस्तों इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आगे इसमें दिया गया है कि इसके लिए यूनिसेफ का सहयोग लिया जाएगा। यूनिसेफ का इसके लिए सहयोग लिया जाएगा। आगे कि इसके लिए राज्य भर से शिक्षकों का चयन किया जाएगा और सभी कक्षाओं के अलग-अलग विषय का चैप्टर के अनुरूप कक्षा संचालन करते शिक्षकों के वीडियो तैयार किए जाएंगे। आपसी छात्रों का जो ई कंटेंट तैयार किया जाएगा, यानी कि आप लोग घर बैठे जो मोबाइल में पढ़ेंगे तो उसको बनाने के लिए Jharkhand के अच्छे-अच्छे शिक्षकों का चयन किया जाएगा और इसके लिए यूनिसेफ का सहयोग लिया जाएगा और उसी के सहयोग से आप सभी छात्रों के पढ़ाई के सामग्री को तैयार किया जाएगा और साथ ही साथ कक्षा संचालन करते हुए वीडियो बनाया जाएगा और उसे जो है यूट्यूब में या फिर दीक्षा ऐप में अपलोड किया जाएगा। दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि इसे दीक्षा पोर्टल पर एवं जेसीईआरटी के यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया जाएगा। आप सभी छात्र यहाँ पर स्क्रीन में देख रहे हैं, ये गूगल का प्ले स्टोर है जहां पर दीक्षा का ऐप है, इसे आप लोग अपलोड करेंगे और इसी के माध्यम से पढ़ाई कर सकते हैं। साथ ही साथ जो जेसीईआरटी का यूट्यूब चैनल है वहां पर भी जाकर के आप लोग इसे पढ़ पाएंगे। दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि इसके अलावा विद्यार्थियों को WhatsApp Group के माध्यम से भी ई कंटेंट उपलब्ध कराया जाएगा। आप सभी छात्रों को जो है आपके WhatsApp Group, जो आपका स्कूल का ग्रुप होगा डीजी साथ इत्यादि का, तो उसके माध्यम से भी आप लोगों को उपलब्ध कराया जाएगा, आप लोग वहां पर भी पढ़ सकते हैं। दोस्तों आगे इसमें लिखा हुआ है कि विद्यार्थियों को पाठ्यक्रम पूरा करने में मिलेगी मदद। आपसी छात्र का जो सिलेबस है जो पूरा नहीं हो पाता है, वर्तमान में हम लोग जो देख रहे हैं कि आपसी मैट्रिक और इंटरमीडिएट के छात्रों का बोर्ड एग्जाम मार्च में 2023 में है, लेकिन आपका सिलेबस बहुत सारे विषय का कंप्लीट नहीं हुआ है, तो आपसी छात्र इसके माध्यम से अपने सिलेबस को कंप्लीट कर सकते हैं।
दोस्तों, आगे इसमें लिखा हुआ है कि ई कंटेंट से विद्यार्थियों को पढ़ाई में काफ़ी मदद मिलेगी और कोई विद्यार्थी अगर किसी दिन विद्यालय नहीं आता है तो घर पर भी अपनी पढ़ाई पूरी कर सकता है। Jharkhand के बहुत सारे छात्र हैं जो विद्यालय नहीं जाते हैं। हम लोग जो देखते हैं हर विद्यालय में लगभग लगभग 50 से 60 प्रतिशत उपस्थिति होती है सरकारी विद्यालयों में। तो जो छात्र विद्यालय नहीं जाते हैं वे लोग घर बैठे भी पढ़ सकते हैं और अपने सिलेबस को कंप्लीट कर सकते हैं। दोस्तों, आगे इसमें लिखा हुआ है कि स्कूल में कक्षा संचालन के दौरान अगर कुछ समझ में नहीं आया तो उसे बाद में वीडियो देख फिर से समझ सकते हैं। अगर आपके पढ़ाई में स्कूल में जो सर पढ़ाते हैं आपको समझ में नहीं आया तो आप लोग घर में जा कर के भी ई कंटेंट को अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से या फिर कहें तो दीक्षा ऐप के माध्यम से पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। आगे इसमें लिखा हुआ है कि ऐसे विद्यालय जहां शिक्षकों की कमी है उन विद्यालय के विद्यार्थियों के लिए यह काफ़ी मददगार मददगार साबित होगा। दोस्तों, Jharkhand के बहुत सारे विद्यालय ऐसे हैं जहां पर हर विषय के शिक्षक उपलब्ध नहीं है, तो ऐसे में ये जो कंटेंट तैयार किया जा रहा है जिसको दीक्षा ऐप साथ ही साथ एनसीईआरटी के यूट्यूब चैनल पर अपलोड किया जाएगा, तो उससे आप सभी छात्रों को बहुत लाभ होगा, बहुत फायदा होगा। दोस्तों, इसके बाद जो क्लास नाइन और इलेवन बोर्ड एग्जाम 2022 में फेल हुए थे उन सभी छात्रों के लिए एक सूचना है कि आप सभी छात्रों का वर्तमान समय में जो क्लास नाइन और इलेवन का रजिस्ट्रेशन सब परीक्षा का फॉर्म भरा जा रहा है तो उसमें आप लोग भी फॉर्म को भर दीजिए ताकि आप लोग जो फेल हुए थे तो आप लोगों को फिर से परीक्षा में 2023 के बोर्ड एग्जाम में बैठने मिल सके। तो आप लोग जितने भी क्लास नाइन और इलेवन बोर्ड एग्जाम 2022 में फेल हुए थे आप लोग इस फॉर्म को भर दीजिएगा फी के साथ। तो दोस्तों, इस तरह से आज आप सभी Jharkhand बोर्ड के मैट्रिक और इंटरमीडिएट सहित क्लास एट, नाइन और इलेवन के साथ साथ क्लास वन से लेकर के सेवन तक के छात्रों के लिए महत्वपूर्ण अपडेट या फिर कहें कि खुशखबरी थी। और ठीक इसी तरह से आपके लिए जो भी छोटे बड़े अपडेट होते हैं, वीवीआई प्रश्नों का उत्तर होता है, मॉडल प्रश्न पत्र का सॉल्यूशन होता है, तो इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप सभी छात्रों तक भेजता रहता हूं। इसीलिए आप सभी छात्र इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख सकते हैं। और दोस्तों, यह वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल और इंफॉर्मेटिव रहा होगा तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो दोस्तों, फिर से मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय Jharkhand, जोहार Jharkhand.